आज भारत आधुनिक इंफ्रास्रक्र के निर्मान के लिए जादा से जादा इन्वेस्टमेंट करने के लिए प्रतिबद्ध है तो वही आज का भारत हर वो कदम भे उठा रहा है जिससे प्रोजेक्ट में देरी ना हो बदलाव के लिए परिश्रम ही एक मातर विकल्प होता है इस सच्चाई को साबित करने के लिए आदर निय मुख्यमंतरी एकनाज शिंदे जी ने कई सारे ठप हुए प्रोजेक्स को संजीवनी दी है उनी कुछ प्रोजेक्स में से एक है अटल बिहारी वाजपेई शिवडी नहवा शेवा अटल सेतु अटल सेतु की लंबाई 21.8 किलोमेटर इतनी है इस महा मार्क पर दो तरफ तीन-तीन मार्गी का है और एक आपात कालिन मार्गी का है इस सेतु का 16.5 किलोमेटर का मार्ग समुदरी सते से उपर है तो 5.5 किलोमेटर की उननत मार्गी का है अटल सेतु का कुल बजेट 17,800 करोड से अधिक है और यह पूरे भारत वर्ष का सबसे लंबा सागरी सेतु है इस अटल सेतु की शुर्वाज शिवडी से होती है और शिवाजी नगर से होकर चिरले गाव में इसकी सीमा समाप्त होती है इन तीनों जगाओं से निकलने वाले तीन इंटरचेंजेज भी है जिसकी वज़े से मुंबई से रायगड, नई मुंबई का हवाई अड़ा, नावा शेवा बंदर और मुंबई पुने दृतगती मार्ग इनके बीच का फासला कम होगा सनमाननिय प्रधान मंतरी मोदी जी के शुन्य परियावरण हानी के विजन के तहर सागरी जीवन आहत नहो ये भी सुनिश्चित किया गया है इस सेतु के कारण यातरा का अनुबव सुखद, जलद और इंधन समय की बेहत बचत होती है मानो ये प्रोजेक्ट महायूती के सर्वांगिन विकास परव का एक तरह से प्रमान है सनमाननिय प्रधान मंतरी नरेंद्र मोदी जी के विजन और लिडर्शिप के तहल अटल सेतु का निर्मान किया गया है महराष्ट राज्य के मुख्यमंतरी एकनाजी शिंदे, उपमुख्यमंतरी देवेंद्र जी फटनवीस और उपमुख्यमंतरी अजीत दाडा पवार इनके मार्ग दर्शन से सेतु का काम सफल हुआ है और भूत पूर्व प्रधान मंतरी स्वर्गिय अटल बिहारी वाजपई जैसे जुझारू नेता का नाम इस सेतु को दिया जाना अपने आप में उचा स्तर सुनिश्चित करने वाली बात है